ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, Waheguru ji kaa Khalsa, Waheguru ji kee Fateh। Shabad Gur Pira यह पुस्तक सम्मान योग्य श्रीमान संत बाबा सेवा सिंह जी रामपुर खेड़े वालों की तरफ से गुरमत प्रेमियों के लिए उनकी दूसरी पुस्तक है, जिसमें सत्कार योग्य बाबा जी ने निरंकारी बाणी जो सतगुर साहिबान के पावन मुख से साकार होकर कलयुगी जीवों का उद्धार कर रही है, कुछ रत्नों को उजागर करते हुए सतगुर श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के दर्शन को आधार बनाकर संत बाबा सेवा सिंह जी ने इस पुस्तक शब्द गुर पीरा को दो भागों में व्यक्त किया है। भाग एक में चार गुणों सत, संतोख, शुभ विचार, अमृत नाम को ग्रहण करने की प्रेरणा दी गई है और भाग दो में चार अवगुण नफरत, अहंकार, कृत्य की उपासना, अति खुशी, अति गमी का त्याग करने पर जोर दिया गया है। इस पुस्तक को पढ़ते समय यदि कोई भूल हो जाए तो माफी चाहती हूँ। दो शब्द। सतगुरु जी ने हम संसारिक जीवों को बेअंत बख्शिशें करके सम्मानित किया है, जिस प्रति कुछ लिखकर या बोलकर बताना कलम और जीव की पहुंच से परे है। सतगुरु जी के परोपकारों के प्रति श्री गुरु रामदास जी की सूही राग में अंकित की पंक्तियां ही लिखनी उचित हैं। हे मालिक सतगुरु जी, तेरे कवन कवन गुण कह कह गावां, तू साहिब गुणी निधाना, तुमरी महिमा बरन न साकौं, तू ठाकुर ऊंच भगवाना। सूही महला चौथा पृष्ठ 735 से ली गई हैं। श्री गुरु अर्जन देव जी ने संसार को सबसे बड़ी बख्शिश श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के पावन स्वरूप की करी है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी को सतगुरुओं ने अपनी हाजिरी में संपादित कराया है ताकि रस दरगाही फुरमान ईश्वरीय ज्ञान में मिलावट ना हो सके। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की 400 साल शताब्दी, जिस पर हर एक गुरु नाम लेवा के देशों विदेशों में अपनी अपनी श्रद्धा अनुसार बड़े उत्साह सहित मनाने के प्रोग्राम चल रहे हैं। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के संपूर्ण उपदेश को कलम बंद करना कलम और बुद्धि की सीमा से बाहर है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की आर्थिक और परमार्थिक ज्ञान का अथाह सागर है, जिसमें डुबकी लगाकर हर जिज्ञासु अपनी आत्मा की भूख दूर करने के लिए आत्मिक भोजन प्राप्त करके सदा के लिए तृप्त कर सकता है।
सतगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी में हर वर्ग, हर देश, हर कौम, हर नस्ल का मनुष्य अपनी आत्मा को ब्रह्म में लीन करने का पथ प्राप्त करके ब्रह्म में समाई कर सकता है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी में सहज सुख, सहज जीवन के लिए अगुवाई मिलती है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के मार्गदर्शन अनुसार प्रभु में अभेदता के लिए कोई शारीरिक हठ योग नहीं करना, शारीरिक कष्ट नहीं झेलना, कोई गैर कुदरती जीवन नहीं जीना, प्रभु प्राप्ति के लिए कोई खास वेश भेष धारण नहीं करना, खास जगहों पर उद्यानों, पहाड़ों की कंदराओं में निवास करने की जरूरत नहीं। उस मालिक प्रभु को हर जगह, हर देश, हर स्थिति में सहज मार्ग पर चलकर प्राप्त किया जा सकता है। गुरु ग्रंथ साहिब जी एक सहज संतुलन में रहकर रस भरा जीवन व्यतीत करने की जीवन जांच प्रदान करता है। गुरु ग्रंथ साहिब जी तो नानक सतगुर भेटियै पूरी होवे जुगत, हसंदियां खेलंदियां पहनंदियां खावंदियां विचै होवे मुकत। श्लोक महला पंजवां पृष्ठ 522 पर अंकित है कि जीवन जांच सिखाता है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की 400 साला शताब्दी की श्रद्धा भेंट करने के लिए मन में उत्साह पैदा हुआ कि श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के उपदेश को संक्षेप रूप में लिखकर आप संगत को भेंट किया जाए, ताकि हम सभी गुरु शब्द के मार्गदर्शन प्राप्त करके अपने जीवन को कुछ ऊंचा उठा सकें। कई दिन मन में विचार चलती रही, पर कोई सार्थक नतीजा प्राप्त नहीं हुआ। नितनेम करते गुरु पंचम पातशाह जी का मुंदावनी वाला शब्द मन को प्रभावित कर गया। पढ़ता तो हर रोज ही था, पर आज के पढ़ने और पहले के पढ़ने में बहुत अंतर था। ऐसे महसूस हो गया कि संपूर्ण गुरु ग्रंथ साहिब का पूरा मजमून इस शब्द में सतगुरु जी ने मूर्तिमान किया है। वह मजमून है सत की प्राप्ति, संतोख के धारणी, शुभ विचारों का अमल और अमृत नाम को हमेशा हृदय में धारण करना। जो इस उपदेश का धारणी बन जाएगा, उसके प्रभु प्राप्ति के रास्ते में तम संसार बाधा नहीं बनेगा। उसको तम अर्थात अंधकार संसार ही भ्रम का पसारा अर्थात विस्तार ही दिखाई देगा।
संपूर्ण शब्द पढ़कर कुछ समझ जरूर पड़ जाएगी। थाल में भोजन परोसकर शरीर को आहार दिया जाता है। गुरु ग्रंथ साहिब आत्मिक भोजन का थाल परोसकर हमारी आत्मा के आहार के लिए बख्शिश किया है और साथ ही ताकीद की है कि इस आत्मिक आहारी भोजन को जो भी खाएगा उसको जहां सुख प्राप्ति मिलेगी वहां उसकी आत्मा का उद्धार भी हो जाएगा। ऐसे अमोलक आत्मिक आहार को कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए। इसको सदा ही हृदय में धारण करने की जरूरत है। जो जो इस आत्मिक भोजन को खाएगा उसका अज्ञान, तम यानी अंधकार दूर हो जाएगा और उसको यह संसार हरि का रूप दिखाई देने लग जाएगा। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के संपूर्ण सार को मुंदावनी के शब्द द्वारा पढ़ें, समझ आ जाएगी। थाल विच तिन वस्तु पयो, सत संतोख विचारो, अमृत नाम ठाकुर का पयो, जिस का सबस आधारो। जे को खावे जे को पुंचै, तिस का होए उधारो। एह वस्त तजी नह जाई, नित नित रख उर तारो। तम संसार चरण लग तरियै, सब नानक ब्रह्म पसारो। मुंदावनी महला पंजवां पृष्ठ चौदह सौ उनतीस पर अंकित है। सतगुरु जी ने ऊपर लिखित मुखवाक को ही आधार बनाकर गुरु ग्रंथ साहिब जी के 400 साला संपादन शताब्दी को नतमस्तक होने के लिए और श्रद्धा भेंट करने के लिए तुच्छ प्रयत्न किया है। जैसे शारीरिक तंदुरुस्ती प्राप्त करने और बीमारी से छुटकारा प्राप्त करने के लिए दवाई का सेवन करना पड़ता है, दूसरे पथ परहेज करना दवा के सेवन से भी ज्यादा जरूरी होता है। इसी तरह जहां तीन श्रेष्ठ तत्वों का आत्मा को आहार और अमृत नाम की औषधि का सेवन करना मुंदावनी में सतगुरु जी ने दर्शाया है, जहां चार अवगुण से परहेज करने के लिए सतगुरु जी ने Gurbani में ताकीद की है। वे अवगुण हैं वितकरा, नंबर दो हौमे, नंबर तीन कृत की उपासना और नंबर चार अति खुशी और अति गमी का त्याग। इन आठ विषयों को सामने रखकर गुरु बख्शिश की बुद्धि अनुसार Gurbani की रोशनी में Shabad गुर पीरा नामक पुस्तक आप संगत की भेंट सेवा में भेंट करने की खुशी ले रहा हूँ। भावना यह है कि गुरु ग्रंथ साहिब जी के अथाह शब्द समुद्र को जिस प्रति गुरु रामदास जी का फुरमान है, रतना रतन पदारथ बहु सागर भरिया राम, बाणी Gurbani लागे तिन हथ चढ़िया राम। आसा महला पंजवां पृष्ठ 442 तथा भगत भंडार Gurbani लाल, गावत सुनत कमावत निहाल। आसा महला पंजवा पृष्ठ तीन सौ छिहत्तर। Gurbani लाल को खोजते खोजते गुरु शब्द सागर में कोई Gurbani रतन दास की झोली पड़ जाए और मैं भी श्री गुरु रामदास जी के वचन का पात्र बनकर जन्मों जन्मों के किलविक नाश कर लूं और गुरु का हाथ मेरे सिर पर भी टिक जाए। मेरा हीरे रतन नाम हर बसिया, गुर हाथ धरियो मेरे माथा। जन्म जन्म के किलबिख दुख उतरे, गुर नाम दियो रिन लाथा। जैतश्री महला चौथा पृष्ठ छह सौ छियानवे। दूसरे शब्द गुर पीरा नामक पुस्तक को पढ़कर कोई गुरु प्यारा शब्द गुरु के साथ जुड़कर अपने जीवन को गुरु चाली अनुसार चलाकर गुरु कृपा का पात्र बन जाए और अपनी जुड़ी हुई आत्मा में कोई एक आधा गुरु मिलाप युक्त आशीर्वाद दास की झोली में डाल दे तो इस पुरुषार्थ को सफल समझूंगा। शब्द गुर पीरा नामक पुस्तक को पढ़ते समझते कई जगह आप जी को नाम जपने का, सत्संगत करने का और Gurbani तुकों की पुनरुक्ति दोष रिपीटेशन महसूस होगा। जानते हुए भी इसको बार बार रिपीट किया है ताकि गुरमत के मुख्य अंग हमारे हृदय में टिक जाएं। मजमून बहुत गहरा था, समय बहुत कम था क्योंकि विदेश जाने की तारीख नियत हो चुकी थी। जल्दी जल्दी में जैसा लिखा गया है उसी को ही श्रद्धा भेंट समझकर कबूल करने की दरियादिली करनी जी। गुरु रूप साध संगत जी, जो कुछ भी अल्प बुद्धि से गुरमत विचार, गुरु सिद्धांत इस पुस्तक में लिखने का यत्न किया है, जो सिद्धांत जो लिखित Gurbani और गुरमत की कसौटी के अनुसार हो, उसको गुरु सिद्धांत, गुरु आशय जानकर हृदय स्थान देना जी। जो लिखित आशय और Gurbani की कसौटी अनुसार पूरी न उतरी हो, उसको दास की निजी यानी अपनी भूल जानकर कोई जानकर, क्योंकि भुल्लण अंदर सबको अभुल्ल गुरु करतार। श्री राग महला पहला पृष्ठ इकसठ तथा भुल्लण विच किया सब कोई, करता आप न भुल्लै। प्रभाती महला पहला पृष्ठ तेरह सौ चवालीस पर सुशोभित है।
पुस्तक का मूल रूप पंजाबी में होने के कारण पंजाब के बाहर रहते गुरमत प्रेमी हिंदी पाठकों की मांग को पूरा करने के लिए मेजर बीबी सुरेंद्र कौर, जम्मू निवासी ने बहुत मेहनत और लगन से थोड़े ही समय में पुस्तक पंजाबी से हिंदी में अनुवाद करके जहां हिंदी पाठकों की मांग को पूरा करके संगत की आशीष प्राप्त की है, वहां गुरमत के हिंदी साहित्य में बहुत बड़ी बढ़ोतरी करके गुरु प्रसन्नता के पात्र बने हैं। गुरु चरणों में अरदास है, सतगुरु जी बीबा जी की करी हुई सेवा अपने दर परवान करें और गुरमत उपदेश के प्रचार और प्रसार की हमेशा सेवा लेते रहें।